तो आज के Current Affairs के अंतरगत हम कुछ महत्रपूर Current Affairs के टॉपिक लेने वाले हैं जो कि आपके एक्जाम के दृष्टिकूर्ण से बहुत ही जरूरी होने वाले हैं तो देखिए आज का पहला Current Affairs है आपका एक इंडेक्स है जिसका नाम है Rule of Law Index यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यह है Rule of Law Index ठीक है 2022 में जो यह आपका इंडेक्स निकला है और इसको जारी करने वाला है World Justice Project जिसको हम बोलते है World Justice Project के द्वारा जारी किया गया है Rule of Law Index क्या किया गया है Rule of Law Index 2022 ठीक है अब World Justice Project के द्वारा इसको प्रकाशित किया गया है और यह आपका इसमें टूटल 44 मानक थे जिन पे बिश्व के देशों में कानून के सासन की क्या इस्थिति है है ना आपको पता है कि भारत में भी कानून का शाशन है ब्रिटेन के सम्विधान से हमने लिया है इसको है ना कानून के सासन की बिश्व में क्या इस्थिति है किस देश में कानून का शाशन कैसा है इसको लेकर के पूरा इंडेक्स निकलता है कानून के सासन की इस्थिती बताता है कि इस्थिती इससे पता चलती है तो कानून के सासन की क्या इस्थिती है उसको लेकर के पूरा का पूरा इंडेक्स आपका जारी हुआ है अब इस इंडेक्स में टोटल जो है 140 देश थे 140 देशों में number 1 जहां पर rule of law सबसे अचादा है सबसे बेतर है उनमें से number 1 में आपका है Denmark number 1 में हैं आपका Denmark ये country आपको पता है हर चीज में number 1 है number 1 Denmark है number 2 पे Norway है number 3 पे Finland है Norway है और number 3 पे Finland है Finland है rule of law यहां पर सबसे best है Denmark में फिर है Norway पे और फिर है Finland पे और अब आपको पता होगा हमारे भारत की स्थिति क्या है तो भारत की स्थिति आपको पता है हर index में हम बहुत पीछे होते हैं तो 77 नमबर पे हैं हम लोग भारत में rule of law की स्थिति है 77 नमबर पे ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना है clear है इस पस्थ है सभी लोग यह वाला topic complete rule of law index में number 1 पे Denmark है और भारत की rank 77 भी है इसमें कानून के सासन के स्थिति को ले करके world justice project के द्वारा यह report आपकी जारी किये जाती है तो यह आपको ध्यान रखना है चलिए next आगे चलते हैं अगला current affairs जो आपका है next current affairs है UNESCO से जुड़ा हुआ है UNESCO का जो है UNESCO का है यह UNESCO Global Network of Learning Cities से जुड़ा हुआ है यह आपका UNESCO से जुड़ा हुआ है यह है Global UNESCO Global Network of Learning City ठीक है तो दो सिप्टेंबर 2022 को UNESCO Global Network of Learning City के अंतरगत 44 देशों के 77 सहरों को इसके अंतरगत रखा गया है 77 cities को जो है रखा गया है total 77 सहरों को रखा गया है हाँ World Justice Project इसको जारी करता था ठीक है तो यह अगला Current Affair से आपका UNESCO से जुड़ा हुआ है इसमें total 77 सहर थे आपके इसमें 77 सहर लिए गया है जिनमें से तीन सहर भारत के है तीन सहर भारत के हैं हमारे ठीक है UNESCO Global Network of Learning Cities ठीक है अब तीन सहर जो भारत के हैं एक बार करम से उन सहरों के बारे में बात करते हैं पहला है आपका देखे केरल के ही दो हैं यहाँपर पहला है नीलामबुर नीलामबुर ठीक है दूसरा है आपका त्रिशूर त्रिशूर और तीसरा है आपका ये है वारंगल वारंगल ये तीन सहर है आपके जो की जो है इसमें जुड़े हैं आपके निलामबूर आपका केरल का है केरल का है इसके बाद त्रिशूर भी आपका केरल का है और वारंगल के बारे में साइद आप जानते हैं ये आपका तिलंगाना से जुड़ा हुआ है तो देखो युनेस्को से कोशन पूषते हैं युनेस्को के दवारा वर्ल्ड हैरिटेस साइड भी आपकी गोशित की जाती है तो युनेस्को के दवारा ग्लोबल नेटवर्क आफ लर्निंग सिटीज जो आपका है ये इसके अंतरगत सततर सहर, बिस्स के, चवालिश देशों के सततर सहरों की सूची बनाई गई है जिनमें से तीन सहर में निलामबुर, त्रिशूर और वारंगल ये तीन सहरों को जो है आपके इसके साथ जोड़ा गया है अब देखो निलामबुर जो है एक तरीके से देखा जाए तो आपका यहाँ पर सागाउन के पेड़ बहुत सारे पाए जाते है निलामबुर में, ये इसको लेंड ऑफ टीग कहा जाता है निलामबुर को लेंड आफ टीक भी कहा जाता है क्या बोला जाता है लेंड आफ टीक यानि कि सागाउन का स्थल सागाउन के स्थल के तोर पे भी जाना जाता है और यह भारत के केरल राज्य में एक तरीके से पालिस्तिकी पर्टेयन के लिए एको टूरिजम के लिए बहुत इंपोर्टेंट स्थल है तो युनेस्को के द्वारा जो है इसको सामिल किया गया है GNLC में, GNLC का मतलब है Global Network of Learning Cities के अंतरगत दूसरा जो आपका त्रिशूर है, त्रिशूर केरल की सांस्कृतिक राधधानी के तौर पे जाना जाता है तो त्रिशूर आपका केरल के सांस्कृतिक केंद्र के अंतरगत है यह आपका सांस्कृतिक कल्चरा, जो है राधधानी के तौर पे त्रिशूर को हम जानते हैं और वारांगल के बारे में जानते है, वारांगल एतिहासिक सहर राय आपका और यह तिलंगाना सहर स technलंगाना का महतरपूर्द सहर के अंतर्गत है ठीक है तो ये दिहान रखना है आपको तीन आपके निलांबूर त्रिशूर वारांगल ये आपके जुड़े हुए हैं क्या हैं युनेस्को के ग्लोबल नेटवर्क आफ लर्निंग शिटीज के अंतरगत भारत के इन तीन सहरों को जोड़ा गया है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट और अगला करेंट अफेर्स मोस्ट इंपोर्टेंट ये आपके सामने है ये आप देख पा रहे होंगे बहुत ही मात्रपूर करेंट अफेर्स है चलिए अब देखें अगला करेंट अफेर्स जो आपका है ये ये आपका जुड़ा हुआ है बैस बैस्विक लेंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 जो है यह आपका जो है यह कौन जारी करता है जारी करने वाली संस्ता है बिस्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड एकॉनमिक फोरम के द्वारा इसको जारी किया जाता है पहले तो यह आपको पता होना चाहिए उद्देश से क्या है, इसका ultimate इसका गोल है आपका कि बिस्व में लैंगिक समानता को प्राप्ट करनी की दिशा में अभी क्या क्या चीजे हो रही है, कैसे कैसे हम लैंगिक समानता को प्राप्ट कर पा रहे है पुरूस और महिला की सहभागिता कहां कहां पे हो रही है तो यह लैंगिक समानता को नापता है यह पूरा का पूरा इंडेक्स आपका लैंगिक समानता को अब देखे भारत में भी आप देखेंगे वोमेन इंपावर्मेंट को लेकर के काम हो रहा है और ऐसे में इस्थिति आपकी भारत को लेकर के बहतर हो रही है अच्छा आप इसमें चार पैरमीटर बनाए गए है पहला तो आपको पता है education, शिक्षा में महिलाओं के इस्तिति क्या बन रही है पुरसों की तुलना में, दूसरा स्वास्त को लेकर के उनके इस्तिति क्या है, और तीसरा आपका है आर्थिक ससक्तिकरण कितना हुआ, economic empowerment plus political empowerment है, दोनों को ये देखता है, तो आर्थिक plus राजनी आर्थिक और राजनीतिक लेंगिक समानता को लेकर के भी ये काम करता है, तो ये आपका वैस्विक लेंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 आई हुई है, इसके अंतरगत आपके ये चार parameters हैं, चार मानकों पर इसको हम देख सकते हैं, चार parameters, चार मानक इसके अंतरगत हैं, World Economic Forum के द 13 जुलाई को आई है, 13 जुलाई 2022 को जो जारी की गई है आपकी ये रिपोर्ट, अब इस रिपोर्ट के अंतरगत पहले नमबर पे कौन-कौन से देश हैं, पहले नमबर पे आपको पता है कि फिर वही नाइडिक कंट्री ही नमबर बन में आ जाती है, नमबर एक पे आपका बेटर है, माई लाउं की स्थिति भी अच्छी होगी फिर, ठीक है और फिर आपका नमबर तीन पे नार्वे है, टॉप थ्री में तो यही है आपके, अब मुद्दा है कि यह हमारा भारत कहां पे खड़ा है, ठीक है, तो भारत 135 नमबर पे है, हालत बहुत खराब है, अब आप इससे समझ सकते हैं, 135 नमबर पे है भारत आपका, भारत है 135 नमबर पे, आइसलेंड नमबर एक पे भारत 135 नमबर पे, ठीक है, लेकिन फिर भी, अब हम काफी सुधार लगतार कर रहे हैं, पहले से हमारी इस्तिति बहुत अ पिछले साल हमारी इस्तिती 140 थी 140 थी और अभी जो है 135 नंबर पे आ गए तो बैस्विक लेंगी कंत्राल रिपोर्ट वर्ल्ड एकॉनोमिक फोरम के द्वारा जारी की जाती है महिलाओं की भागीदारी पूर्सों की तुलना में कितनी हो रही है इसको लेकर के पूरा का पूरा आपका सूचकांग है सभी लोग को क्लियर होता जा रहा है एक बार कमेंट सेक्षन पे एक्टिव होकर के बताए मुझे एक एक टॉपिक कबर हो रहा है आप लोगं का हां सभी का एक एक टॉपिक कंप्लीट हो रहा है समझ में आ रहा है न और सर्प्राइज होने की जुरूत नहीं है इसके माध्यम से मेरी आवाज सुनाई दे रही आपको बड़िया से आपको चीजे हो जानी चाहिए चलिए अगला चलते हैं देखें अगला सूचकांग के आपका यह रिपोर्ट आपकी Yale Center for Environmental Law and Policy के द्वारा जारी किया जाता है और यह हर दो साल में रिपोर्ट आती है अपकी हर दो वर्स में रिपोर्ट आती है इसको जारी करने वाला है Yale Center for Environment Law and Policy उसके द्वारा जारी किया जाता है और जो है कई सारे Yale University आपको पता होगा Yale University Columbia University मिल करके आपकी बनाती है तो एक जून 2022 को ये रिपोर्ट आई थी आपकी 2022 का है हर साल आपका ये रिपोर्ट दो साल में आती है और इसके अंतरगत आपको पता होगा कि फिर वही बात है कि environmental performance में कौन सा country कैसे perform कर रहा है तो environmental के अंतरगत number 1 पे आपका डेनमार्क है number 1 पे आपका डेनमार्क है ठीक है number 2 पे आपका UK है number 3 में आपका Finland है Finland है ये 3 हैं आपके ठीक है Denmark, UK, Finland ठीक है और यदि हम भारत की ranking की बात करें तो बहुत बुरी इस्तिती है ये मतलब मुझे भरोसा नहीं हो रहा कि ये भी condition हमारी बन सकती है इस report के according हम 180 नमबर पे है मतलब आप सोच नहीं सकते है ठीक है, ये सबसे last में खड़ा है भारत इस report में पर्रयावर्ण प्रदर्सन सूचकांग 2022 में हमारी इस्तिती दयनी है सबसे last में खड़े है मतलब आप सोच नहीं सकते 180 देशों में से सबसे अंत में भारत ही है अब ये कैसे है, पता नहीं ठीक है, पर्रयावर्ण प्रदर्सन सूचकांग कई सारे लगबग 11 पेरामीटर्स होते हैं इसमें और उसके अधार पे 180 देशों को लेकर के इसमें सोचा गया था अब इसमें देखे, ओवरॉल इसका ultimate goal क्या होता है कि जब environmental performance index है तो आपे environmental health क्या है ecosystem कैसा है और climate policy कैसी है तो देखो हमारी climate policy बहुत अच्छी है मतलब सरकार बहुत ध्यान देती है विश्व में मुझे लगता है कि सबसे best country के तौर पे हैं जो कि पर्रयवर्ण को लेकर कितने जागरूख हैं और हर साल हम improve करते हुए जा रहे हैं अपने technology भी upgrade करते जा रहे हैं तो ये मतलब भारत की rank इतनी होना अपने आप में थोड़ा सा भरोसा नहीं होता इस चीज को लेकर के तो एक आपको ये वाली report ध्यान रखनी है ठीक है इससे सायद question पूछ ले अब एक report बड़ा surprising लगेगी आपको सायद ये पहली बार जो है इंडिया के द्वारा ही report जारी की गई है basic alp sankyak sujkank आपका ये basic alp sankyak sujkank first time आया आपका और ये जो है आपका basic alp sankyak sujkank पे भारत को पहली rank मिली है अब ये क्या है किसके द्वारा जारी किया गया sujkank तो इस report को बनाया गया है पटना का एक सोच संस्थान है center for policy analysis इसके द्वारा बनाये गया है ठीक है center for policy analysis center for policy analysis इसके द्वारा बनाये गया है एक मिनट हाँ center for अब ये पहली report है तो साइध important हो जाए पूछ ले policy policy analysis एक एक संस्था है जो की पटना में है आपकी पटना में इसके द्वारा जो है आपकी ये report जारी की गई है बैस्वी कल्प संख्यक सूचकांग 2022 ये पहला संस्क्राण है पहली report है आपकी और इस report के अंतर गत जितने भी विश्चो भर के देश हैं उन सभी देशों की धार्मिक अल्प संख्यकों के प्रती उनकी क्या दृष्टिकोंड है उनकी क्या नीती है उनकी क्या policy है constitution में किस तरीके के right दिये गए है इन सभी को ले करके ये rank प्रदान करता है और इसमें total 110 देशों की इस्तिती को देखा गया था 110 देशों की जो है इस्तिती को देखा गया था और ऐसे में number एक जो है आपको rank मिली है भारत को कि विश्व में अल्प संखों के लिए सबसे best जगे आपकी इंडिया है दूसरे नमबर पे दच्छड कोरिया है और तीसरे नमबर पे जापान है तो ये आपको ध्यान रखना है 110 देशों की रिपोर्ट में भारत को सरवादिक जो है समावेशी देश कहा गया है कि जोहां पे जो है तो ये आपको ध्यान रखना एक बैस्विक अल्प संख्यक सूच कांग में भारत वल्ड में नमबर वन है अभी चलिए आगे चलते हैं ये सतत्विकास रिपोर्ट है आपकी आपको पता होगा कि ये सतत्विकास रिपोर्ट सस्टेनबल डेवलप्मेंट रिपोर्ट 2022 है आपकी आपको पता है कि 2015 में हमने कुछ गोल्स ताइं किये हैं किसके सानिद्ध में युनाइटेड नेशन के सानिद्ध में संयुक्त राष्ट के जितने भी सदस्य देश हैं इन्होंने सतत्विकास के लिए एजेंडा 2030 पंदरा सालों के लिए लक्ष ने धारित किये थे अब इनको कौन कौन से देश हैं जो कि इसको फॉलो कर पा रहे हैं उनकी स्थिति क्या है इनको हासिल करना है हमको पहले सहस्तराबदी विकास लक्ष थे फिर उनको रिप्लेस किया 2015 में सतत्विकास लक्ष लक्षों ने थे कहें तो युनायाइटेड नेशन के द्वारा सतत उध्यकास लक्ष्हों को लेकर थे यह रिपोर्ट आपके सातुवा संस्करण है सेवन्थ एडिशन है ज्यान रखना है सातुवा संस्करण है और इस रिपोर्ट के अंतरगर जो है आपके कंट्रीज के नाम में आपको बता रहता हूँ नंबर एक में सतद विकास लक्ष को हासिल करने वाले देशों में नंबर एक में फिल्लैंड है तेक है और फिर वही नाम बार बार आते रिपीट होते डेन्मार्क और स्वेडन यह टॉप ठी है आपके और यदि हम भारत की रैंकिंग की बात करें कि बही इंडिया के पास क्या रैंकिंग मिली है तो भारत को 121 स्थान मिला इसमें भारत आपका 121 नंबर पे है बताए कोई दिक्कत हुआ भारत को 121 स्थान है सतद विकास को ले करके जो हमारी यह पूरी की पूरी रिपोर्ट आई हुई है तो सतद विकास रिपोर्ट 2022 क्लियर रैस पस्ठ है ठीक है और अब हम लगतार काम कर रहे है ठीक है चले अब एक चीज़ से मैं यहां पर और आपको आउगत करा देता हूँ देखे बहुत सारी आपदाएं आती है उनमें से एक आपदा है चक्रवात आपदा हर साल कोई ने कोई चक्रवात आता है है ना और बिश्व के किसी ने किसी छेतर में चक्रवात आता ही रहता है अब चक्रवात कैसे आता है कैसे बनता है उसको लेकर के तो मैंने एक प्रॉपर क्लास ली है वह जाद ही इस एकेडमी में वीडियो है यदि आपको समय मिले तो वहाँ पर जाके एक बार देखेगा सर्च करिएगा चक्रवात या साइकलोन भाई रवी प्रकास अजाद तुम आने डिटेल से बताया कि उश्ड कड़बंदी चक्रवात कैसे आते है तो भारत में 9 दिसंबर को एक चक्रवात आया था 9 दिसंबर 2022 को कहाँ पर आया ये बंगाल की खाड़ी पर आया ठीक है यहाँ पर मैं एक बार थुदा सा दिखा जेता हूँ यह आप देख पा रहे है ये वाला जो छेतर है आपका बंगाल की खाड़ी का रीजन है ये पूरा का पूरा रीजन जो है बे अप बंगाल है तो यहाँ पर आपका चक्रवात जो है नाम कई बार पूछ लेता है तो चक्रवात का नाम रखा गया था मेंडस चक्रवात मेंडस आया था 9 दिसंबर को ठेक है और ये आपका जो है तमिलनाड़ु के आस पास जो है इसने ये तमिलनाड़ु वाले छेतर पर जाकर के तकराया था काफी जो है ये आपका गंभीर चक्रवात था और इसका नामकरण मेंडस जो रखा किया था वो रखा गया था संयुक तबर अरब अमीरात के द्वरा UAE के द्वरा जो है इसका नामकरण किया गया था ठीक है मेंडस एक अरबी सब्द है आपका अर्बी सब्द है जिसका मतलब है खजाने का पिटारा अब पता नहीं कौन सा खजाना लेकर आया था ये खजाने का पिटारा खजाने का पिटारा ठीक है तो ये आपको ध्यान रखना है मेंडस चक्रवात आया था आपका अर्भी भाशा में आपका पूरा का पूरा खजाने का टीजर बॉक्स मतलब मेंडस का मतलब है टीजर बॉक्स ठीक है तो यह आपका तमिल नाड़ू वाले चेतर में जो ममल्ला पुरम बाला चेतर है पर इसका प्रभाव सबसे ज़्यादा था, ठीक है, चलिए, तो अब देखो ये चक्रवाद चलो भारत में आए, भारत में गटना और गटी थी आपकी, मैंने पहले वैसे बता रहा लेकिन फिर बे एक बार आपको बता देता हूँ, जनवरी 2023 में आपको पता होगा, उत्तरा भू इस्कलन हो गया था, ठीक है, चमोली जिले में आपको पता ये, उत्तरा कड़ में चमोली जिले में जगए है, और यहीं से बद्री नाद्विकुन नजदीक है, चारो धाम जो आते हैं तो जोसी मत क्या हो गया था, भू धसा हो गया था यहापे, भू धशाओ हाँ ठीक है तो आप देखिए यहां पर अब हम आपके आज के करेंट अफेर्स में कुछ महत्यपूर्ण टॉपिक थे आपके जहां से कुश्चन आपको पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा थी तो यह सारे टॉपिक मैंने यहां पर कबर करा है आपके ठीक है तो यह आपके कुछ महत्यपूर्ण टॉपिक थे जो करेंट अफेर्स में आज हमें करना था मैंडेश चक्रवात आयता आपका और यह देखे कुछ जो इंपॉर्टेंट करेंट अफेर्स थे वो मैंने आपके कबर करा दिये बाकी देखो करेंट अफेर्स को लेकर कि अब आपको मास्टर वीडियो और जो पुराने जितनी भी क्लासेज मैंने इसमें करवाई है पुरानी मतलब अभी लेटेस्ट करेंट अफेर्स है यह तो अभी तक कि जितनी भी क्लासेज हो गई है नोट्स बना लिया आप लोगों ने उस सब को रड़ जाना है पूरा एक एक करेंट अफेर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है बाकी मैंने आपको बताया यह कि साथ में जो है कोई भी मैगजीन एक आप साथ में लेकर के चल सकते हैं उससे भी पढ़ सकते हैं और जो मैं नोट्स बढ़ा रहा हूं यह अपने अपने इन आप है तो आज के करेंट अफेर्स के सेशन में इतना ही रखेंगे ठीक है चलिए